Hello dear students, welcome back on my YouTube channel NCERT with Kamal. और यहाँ पे हम लोग समझते हैं ncert के टर्म। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है खाद्य संसाधन क्या है। खाद्य संसाधन क्या होता है वो आज हम इस वीडियो के अंदर समझने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे समझते हैं कि संसाधन क्या होता है। खाद्य संसाधन के बारे में बात करेंगे पहले, उसके बाद उसकी परिभाषा के बारे में बात करेंगे। तो देखिए, आप जानते हो कि सबसे पहले हम लोग को ये समझना पड़ेगा कि संसाधन क्या होता है। तो कोई भी चीज़ जो हमारी जरूरत को पूरा कर दे उसे हम क्या बोलते हैं, संसाधन बोलते हैं। जैसे कि अगर आप मोबाइल देख रहे हो तो मोबाइल आपकी एक जरूरत को पूरा कर रहा है, तो इसका मतलब क्या है, मोबाइल एक संसाधन है। अगर आप स्कूल या कॉलेज या कहीं पे भी जाते हो, बाइक से जाते हो या फिर साइकिल से जाते हो, तो साइकिल और बाइक भी क्या है, संसाधन, क्योंकि उन्होंने आपका टाइम बचा दिया, यानी उन्होंने आपकी एक प्रॉब्लम को क्या कर दिया, सॉल्व कर दिया। तो इसका मतलब ये क्या हो गया, संसाधन हो गया। तो संसाधन तो क्लियर हो गया क्या होता है। कोई भी वस्तु चाहे वो जीवित हो या फिर कैसी हो, अजीवित हो, जो हमारी जरूरत को पूरा कर दे उसे क्या बोलते हैं, संसाधन बोलते हैं। अब बात करते हैं हम संसाधन का मनुष्य किस तरीके से यूज करता है। तो देखिए इस तरीके, जैसे कि मनुष्य सांस लेने के लिए क्या करता है, वायु का यूज करता है, पीने के लिए जल का यूज करता है, और अपने मानसिक और सामाजिक विकास के लिए क्या है, स्कूल, कॉलेज, बैंक, इस जगह जाता है। ठीक है, यानी कि इंसान के, यानी कि मनुष्य के विकास के लिए क्या क्या चीजें जरूरी है, वायु है, जल है, स्कूल है, कॉलेज है, बैंक है, ये सब। ये तो इससे क्या होता है, इंसान का आर्थिक और सामाजिक विकास होता है। वहीं पे अगर हम इंसान के शरीर यानी मनुष्य के शारीरिक विकास की बात करें, यानी कि जिस तरीके से उसका सामाजिक विकास होता है, तो वहां पे उसको क्या है, शारीरिक विकास की भी तो जरूरत पड़ेगी। उसके लिए क्या होता है, मनुष्य को जरूरत होती है, सबसे ज्यादा असेंशियल चीज है वो है भोजन, यानी कि मनुष्य को भोजन की आवश्यकता होती है। ये जो भोजन है ना, इसी को क्या बोलते हैं, खाद्य पदार्थ बोलते हैं, और इसी को बोलते हैं खाद्य संसाधन, क्योंकि मनुष्य की ये बहुत ज्यादा एक आवश्यक जरूरत है। ठीक है, यानी कि इसके बिना तो मनुष्य जीवित रह ही नहीं पाएगा, उसका शारीरिक विकास नहीं होगा तो ना तो वो कोई काम कर पाएगा ना कुछ कर पाएगा। इसका मतलब ये क्या हो गया, ये संसाधन हो गया, और इस संसाधन को क्या है, वो लोग खाते हैं, इसलिए इसका नाम क्या हो गया, खाद्य संसाधन हो गया। क्लियर बात समझ में आ गई। तो खाद्य संसाधन क्या होता है, चलिए परिभाषा पे समझ लेते हैं। तो वे संसाधनों के वे स्रोत जिनसे हमें खाद्य पदार्थ प्राप्त होते हैं, ठीक है, उन्हें क्या बोलते हैं, खाद्य संसाधन कहते हैं। आगे समझ में क्या होता है खाद्य संसाधन, यानी कि ऐसे स्रोत जिनसे हमको खाद्य पदार्थ प्राप्त होते हैं उन्हें क्या बोलते हैं हम लोग, खाद्य संसाधन बोलते हैं। उदाहरण के लिए जैसे यहाँ पे हमारा उदाहरण है, फल है, सब्जी है, अनाज है, दालें हैं, ये सब क्या होते हैं, ये क्या है, खाद्य संसाधन है कि नहीं। ठीक है, अब बात आती है यहाँ पे खाद्य संसाधनों की जरूरत क्यों पड़ गई, आखिर में खाद्य संसाधन हमारे लिए क्यों जरूरी है। तो देखिए बच्चों, हमारे देश में लगभग 2 अरब लोग रहते हैं, यानी कि पूरे वर्ल्ड के अंदर हम लोग क्या है, नंबर 1 पे। अब ये लोग कुछ ना कुछ तो खाएंगे ना, तो इनके खाने की जो प्रॉब्लम है उसको दूर करने के लिए क्या है, खाद्य पदार्थ चाहिए होंगे, यानी खाद्य संसाधन चाहिए होंगे। इसीलिए संसाधनों खाद्य संसाधनों की अति आवश्यकता है, खास करके हमारे देश के लिए जहाँ पे इतने सारे लोग रहते हैं, सबसे ज़्यादा पूरे वर्ल्ड के अंदर सबसे ज़्यादा जनसंख्या है, तो कहाँ पे लोग निवास करते हैं? अपने भारत देश के अंदर करते हैं, ठीक है। तो यही है, हमारे देश में लगभग 2 अरब लोग निवास करते हैं। इन लोगों के लिए भोजन की आपूर्ति खाद्य संसाधनों के विकास से ही हो सकती है, ठीक है। इसलिए हमें खाद्य संसाधनों को, इसलिए हमारे लिए खाद्य संसाधन क्या है, जरूरी है। ये तो बात हो गई खाद्य संसाधन क्यों जरूरी है, खाद्य संसाधन क्या होता है उसके बारे में क्लियर कर लिया। अब हम बात करते हैं यहाँ पे खाद्य संसाधनों के स्रोत, ठीक। तो यहाँ पे खाद्य संसाधनों के दो स्रोत होते हैं, एक होता है वनस्पति स्रोत। अब वनस्पति स्रोत क्या होता है, देखो वनस्पति स्रोत वो होते हैं जैसे कि अनाज, दाल, सब्जियां, फल, खाद्य तेल, मसाले, ये सब कौन से हैं? ये सब हमको पेड़ पौधों से प्राप्त होते हैं, यानी वनस्पतियों से प्राप्त होते हैं। यानी कि ऐसे खाद्य पदार्थ जो हमें पेड़ पौधे या वनों से प्राप्त होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? उनको हम बोलते हैं वनस्पति स्रोत पे आधारित खाद्य पदार्थ या फिर खाद्य संसाधन। जैसे कि आपको उदाहरण दे दिया, अनाज, ये क्या होता है, इसका पेड़ लगता है कि नहीं, यानी कि वनस्पति क्या होती है, जो पेड़ पौधे होते हैं उनको क्या बोलते हैं, वनस्पति बोलते हैं। दाल है, हरी सब्जियां हैं, तेल है जो कि सरसों का बनता है, सोयाबीन का बनता है, ठीक है, मसाले हैं, ये सब कौन से होते हैं, वनस्पति स्रोत होते हैं। और दूसरा स्रोत होता है यहाँ पे, जैसे कि ये यहाँ पे उदाहरण दिए हुए हैं। दूसरा होता है जंतु स्रोत। अब जंतु स्रोत में क्या क्या होते हैं, जंतु स्रोत यानी कि जहां से हमें जंतुओं से भोजन प्राप्त हो, यानी कि जीवों से प्राप्त हो। तो आपने देखा होगा मांसाहारी लोग क्या करते हैं, मीट खाते हैं, यानी कि मांस खाते हैं, अंडे खाते हैं, मछली खाते हैं, ठीक है। दूध को भी मांसाहारी में, क्योंकि ये भी हमें जीव से ही प्राप्त होता है, इसीलिए हमने रख दिया, मांसाहारी नहीं होता, लेकिन ये जीवों से प्राप्त स्रोत है, इसीलिए हमने बोल दिया, ठीक है। ये सब खाद्य पदार्थ किससे प्राप्त होते हैं, जंतुओं से प्राप्त होते हैं। तो ये हैं यहाँ पे क्या, इनके स्रोत, ठीक है। तो खाद्य संसाधन कहाँ कहाँ से प्राप्त होते हैं, हम वनस्पति से प्राप्त कर सकते हैं उनको, और जंतुओं से प्राप्त कर सकते हैं। तो I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा, छोटा सा वीडियो था, पसंद आ गया होगा। अगर पसंद आ गया तो प्लीज़ कमेंट जरूर करिए कि आपको कितना कैसा लगा ये वीडियो, और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।